ये तो सवेरे सवेरे जाग आ रही है।
ऊ कल लकड़ी कटाई करके माँ घाट पे छोड़ाए रही, वही लेने जाए रही हूँ।
अरे।
हाँ भाभी, मेरी भाभी।
Kumari Naaz या Baby Naaz या Salma Beg 1950 के दशक का हिंदी फिल्म इंडस्ट्री का बहुत चर्चित नाम था। सलमा ने महज आठ साल की उम्र में फिल्म रेशम में अभिनेत्री सुरैया के बचपन का किरदार अदा किया था। सलमा के पिता लेखक थे और फिल्मों में लिखने के लिए स्ट्रगल कर रहे थे। सलमा के पिता के दोस्त प्रोड्यूसर लेखराज ने पहली बार सलमा को फिल्म में काम करने का मौका दिया। हालांकि पहले सलमा के पिता नहीं चाहते थे कि उनकी बेटी फिल्मों में काम करे, लेकिन आर्थिक तंगी की वजह से वो सलमा के फिल्मों में काम करने के लिए मान गए थे। Baby Naaz ने फिल्म में एक बाल कलाकार के रूप में अपना करियर शुरू किया। एक बाल कलाकार के रूप में उनकी सबसे यादगार भूमिका आर के फिल्म्स की Boot Polish, जो कि उन्नीस सौ चौवन में रिलीज हुई थी, उसके अलावा विमल रॉय की Devdas थी। उन्होंने द न्यूयॉर्क टाइम्स से अपनी बेहतरीन नेचुरल एक्टिंग और 1955 में कान फिल्म समारोह से एक विशेष सह अभिनेता रतन कुमार के साथ प्रशंसा अर्जित की, जहां उनकी फिल्मों को दिखाया गया था। उन्नीस सौ अट्ठावन में स्विस साहित्यिक उपन्यास आइकन हेदी पर आधारित दो फूल नाम की एक हिंदी फिल्म रिलीज हुई थी। हेदी की भूमिका, जिसे फिल्म में पूर्णिमा कहा जाता है, Baby Naaz द्वारा निभाई गई थी, जो उस वक्त मास्टर रोमी के साथ सबसे प्रसिद्ध बाल सितारों में से एक थी। जब वो बड़ी हुई तो एक चरित्र अभिनेत्री के रूप में बहू बेगम, कटी पतंग, सच्चा झूठा इस फिल्म में उन्होंने राजेश खन्ना की शारीरिक रूप से विकलांग बहन की भूमिका निभाई। जैसी फिल्मों में उन्होंने अच्छी भूमिकाएं निभाई। उनकी जिंदगी का एक बहुत ही मशहूर किस्सा है कि जब फिल्म के सेट पर ही उनकी मांग भर दी गई थी। वाकया साल उन्नीस सौ तिरसठ में रिलीज हुई फिल्म देखा प्यार तुम्हारा की शूटिंग के दौरान का है। डायरेक्टर के परवेज के निर्देशन में बनी इस फिल्म के हीरो थे पृथ्वीराज कपूर के भांजे Subbiraj. Subbiraj को फिल्मों में अधिकतर पुलिस ऑफिसर से लेकर बिजनेसमैन की भूमिका में देखा जाता था। वहीं फिल्म की हीरोइन थी Salma Beg. उस समय तक सलमा को Baby Naaz के नाम से जाना जाता था। फिल्म की शूटिंग प्रतापगढ़ के किले में हो रही थी। Subbiraj और Baby Naaz साथ में काम करने की वजह से काफी घुलने मिलने लगे थे। धीरे धीरे ये मुलाकात प्यार में कब बदल गई उन्हें पता ही नहीं चला। Subbiraj को ये बात बहुत अच्छे से पता थी कि मुंबई जाते ही वो Baby Naaz से दूर कर दिए जाएंगे। उनकी शादी के बीच दो अड़चन थी। पहली, नाज का धर्म अलग था और दूसरी, नाज की इनकम से ही उनका परिवार चलता था। Subbiraj नाज के प्यार में काफी मुब्तला थे और उनसे दूर नहीं होना चाहते थे। एक दिन हुआ यूं कि Subbiraj ने शूटिंग के दौरान ही Baby Naaz की मांग में सिंदूर भरकर उनसे शादी कर ली। उस वक्त उनकी इस तरह से शादी की खबर ने फिल्म इंडस्ट्री में तहलका मचा दिया था। उसके बाद से Subbiraj ने फिल्मों में काम करना जारी रखा। Subbiraj और नाज ने देखा प्यार तुम्हारा के अलावा मेरा घर मेरे बच्चे में भी साथ में काम किया था। बाद में नाज ने एक डबिंग कलाकार के रूप में अपने करियर की दूसरी पारी शुरू की। अदाकारा श्रीदेवी की शुरुआती फिल्मों में नाज ने अपनी आवाज दी थी। 19 अक्टूबर फिल्मी पर्दे की ये बेमिसाल अदाकारा इस दुनिया फानी से बड़ी ही खामोशी के साथ रुखसत हो गई। दोस्तों, आपको Baby Naaz की ये कहानी कैसे लगी हमें जरूर बताइएगा।